बिजनोर के सिद्धी रोयल केसल हॉल में इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टम के तहत गोस्टी का आईजन किया गया करेकरम के मुख्याती थी कर रूप में पहुंचे मंडला युक्त मुरादबाद मंडल अंजने कुमार सिंग ने इन्वेस्टम के तहत उद्ध्योगों को प्रोथ साहन और बढ़ावा देने के लिए उद्ध्योग पत्यो के साथ गोस्टी का आईजन किया मां सरस्वतिम की वंधना के साथ इन्वेस्टम के तहत कारेकरम का आईजन किया गया जिसमें बिज्ण और मुझफर नगर नॉडा दिल्ली मेरट सहित अन्यकई उद्ध्योग पत्यों ने कारेकरम में शिर्कत की और इन्वेस्टमेंट के तहत लाखों बेरोजगारों को रोजगार मिलने की उमीज जा गई है उद्यमियों द्वारा 6,000 करोड रुपए का निवेश का रेश्टेशन कराया गया है डियम उमेश मिश्णा ने बताया कि बिजनौर में पूंजी निवेश के लिए एक हजार करोड के लक्षे सापेक्ष हुआ 6,000 करोड निवेश जिसमें बेलजियम की एगरी इस्टो मासा स्टेफनी डर्मर्टियर द्वारा 200 करोड रुपए का एक प्रोसेसिंग प्लांड भी शामिल है अभी तो यह शुरुआत है जिसका अंजाम बहुत ही सुखद और पे मंदल कारेकरम में बिजनौर के डियम उमेश मिश्रा और स्पी दिनेश सिंग वा अन्य अधिकारीगण मौजूद रहे बिजनौर एक्सप्रेस के साथ हमारे समवादाता आखिफन सारी इसके पहले यह होता था कि बहुत ज़्यादा बतार किसी को अगर व्यासाय लगाना है तो आपना हमारे पास दोड़ता था आता था और हम उसको मिश्री तुरुप से अभी हम अपना काम करते थे लेकि वेलकम करने वाला हिसाब नहीं था कि आप आओ आओ आपके समस्या हम हमारी समस्या है आपका निवेश जो भी इन्वेस्टमेंट है वह हमारी जिम्मेदारी है अब वह एक चेंज आया है माने मुखमांती जी के निर्देश में और इसलिए वह हर जगा पे सम्मिट हो रहा है यहां पे भी 6000 क्रोड का निवेश हुआ है लेकिन मुझे पूरी उम निवेशक है मैं आएगे एक रिकल्चर के स्क्टर में जो संभावनाएं है जो हमारी हस्ट के संभावनाएं उनको देखते हुए मुझे अभी उमीद है और प्रस्ताव आ रहा है कि बहुत सारा अभी निवेश को कितना आज के लिए अब तक कितना हुआ है इस च्छाहार क सब्सक्राइब कर रहे हैं और सिंगल विंडू कर रहे हैं और सिंगल विंडू उस तरीके का फॉर्मल सिंगल विंडू नहीं है हमारे यहां एक डेडिकेटड वाट्सअप नंबर है जिस पे सीधे अगर वो मैसेज करते हैं उनकी किसी समस्या के बारे में जिए अपने आपको दर्ज कराने के बाद तो इमेडिएटली हम उसको टैकल करते हैं उसमें बातचित करते हैं कई सारे उद्देमी मुझसे सीध सार दिन के अंदर और जो आडिजन से उनकी मदद के लिए भी सपोर्ट के लिए भी हम कई सारे कदम उठा रहे हैं तो इसमें इस तरह से आप क्या समझते हैं कि और कितने इंवेस्टर की कतार लग सकती है और मुझे लगता है इसके पहले भी एक फॉरें इंवेस्टर आके मेरे द्रू यहां पर आ चुके यहां पर जो मैंने का अग्रिकल्चर सेक्टर आपका इतना सम्रद्ध है कि उसके लिए फॉरें इंवेस्टर लगाता संपर्क कर रहे हैं और मैटेरिलाइज होगा तो आपको जब दीखेगा कि फॉरें के फॉरें का इंवेस्टमेंट